क्वेश्चन है आपका लुप्त अंक ज्ञात कीजिए। तो इसके लिए आपको यहाँ पर तीन ट्रायंगल गिवन हैं, जिसमें आपका तीन नंबर का जो ट्रायंगल है उसमें आपका एक यहाँ पर अंक मिसिंग है, ये आपको यहाँ पर फाइंड आउट करना है। तो इसके लिए आपको पहले और दूसरे त्रिभुज का उपयोग करना है। तो इसे हम यहाँ पर सोल्व करने की कोशिश करते हैं। तो इस प्रकार के क्वेश्चन में आपको कितने डिजिट गिवन है, यहाँ पर छः डिजिट गिवन है। तीन जो नंबर है वो आउटर साइड में लिखे गए हैं और तीन ही नंबर आपके इनर साइड में लिखे गए हैं। मतलब आउटर नंबर का प्रयोग करते हुए आपको इनर नंबर प्राप्त करना है। इस प्रकार से आप यहाँ पर जो आपका मिसिंग नंबर है वो यहाँ पर आप फाइंड आउट कर पाओगे। तो सबसे पहले इसे हम सोल्व करते हैं। तो आपने यहाँ पर देखा दस और चार का प्रयोग करते हुए आपको कितना प्राप्त करना है, संख्या छः प्राप्त करनी है। तो दस में से अगर यहाँ पर चार को घटा दिया जाए तो दस माइनस चार कितना होता है आपका, छः होता है। इसी प्रकार चार और अठारह का प्रयोग करते हुए आपको कितना प्राप्त करना है, चौदह आपको प्राप्त करना है। तो अठारह में से अगर हमें चार को घटा देते हैं तो संख्या कितनी प्राप्त हो जाएगी, चौदह यहाँ पर आपको प्राप्त हो जाएगी। इसी प्रकार अठारह और दस का प्रयोग करते हुए आपको संख्या आठ प्राप्त करनी है। तो अठारह में से दस हम घटाएंगे तो आपको आठ प्राप्त हो जाएगा, क्योंकि अठारह माइनस दस कितना होता है आपका, आठ होता है। इसी प्रकार चौदह और आठ का प्रयोग करते हुए आपको संख्या छः प्राप्त करनी है। तो चौदह में से हम आठ घटाएंगे तो आपको छः प्राप्त हो जाएगा। इसी प्रकार आठ और बाईस का प्रयोग करते हुए आपको संख्या यहाँ पर चौदह प्राप्त करनी है। तो बाईस में से हम आठ घटाएंगे तो कितना प्राप्त हो जाएगा, चौदह आपको प्राप्त हो जाएगा। इसी प्रकार चौदह और बाईस का प्रयोग करते हुए आपको आठ प्राप्त करना है। तो बाईस में से यहाँ पर हमें चौदह घटाएंगे तो आपको आठ प्राप्त हो जाएगा। सिमिलर trick हमें तीन नंबर वाले त्रिभुज में लगाएंगे तो यहाँ पर ग्यारह और पाँच का प्रयोग करते हुए आपको संख्या छः प्राप्त करनी है। तो ग्यारह में से पाँच घटाएंगे तो आपको कितना प्राप्त हो जाएगा, छः प्राप्त हो जाएगा।
इसी प्रकार ही पंद्रह और ग्यारह का प्रयोग करते हुए आपको पाँच आपको प्राप्त करना, चार आपको प्राप्त करना है तो पंद्रह में से ग्यारह घटाएंगे तो चार प्राप्त हो जाएगा। सिमिलर यहाँ पर आपको पाँच और पंद्रह का प्रयोग करते हुए क्वेश्चन चिन्ह वाली संख्या फाइंड आउट करनी है तो पंद्रह में से हम पाँच घटा देंगे तो संख्या आपको कितनी प्राप्त हो जाएगी, दस आपको प्राप्त हो जाएगी, जो कि आपका क्वेश्चन चिन्ह का मान होगा। तो दोस्तों दिए गए क्वेश्चन में हमारा दस हमारा आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन है आपका, पचास छात्रों की एक पंक्ति में ए बी के दाएं आठवें स्थान पर है, जो बाएं छोर से तेरहवें स्थान पर है, तो ए का स्थान दाएं छोर से क्या है, ये आपको फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले दो व्यक्ति है ए और बी, तो जो ए है ए बी के दाएं, मतलब सबसे पहले हमें बी को बैठाना है, उसकी दाईं पोजीशन में हमें ए को बैठाना है और कितने स्थान पर बैठाना है, आठवें स्थान पर हमें बैठाना है। तो ये, ये हमने यहाँ पर बैठा दिया है। टोटल नंबर ऑफ छात्र कितने हैं, पचास है। और आगे कहा गया है जो बाएं छोर से तेरहवें स्थान पर है, मतलब ये बी जो है वो लेफ्ट साइड से कौन से स्थान पर है, तेरहवें स्थान पर है। तो ए का स्थान दाएं छोर से क्या है, तो यहाँ पर लेफ्ट साइड से ए की पोजीशन क्या हो जाएगी आपकी, यहाँ पर तेरह प्लस आठ माइनस एक हो जाएगी। तो तेरह और आठ कितना हो जाएगा आपका, इक्कीस हो जाएगा। इक्कीस में से एक घटाओगे तो कितना बचेगा, बीस बचेगा। मतलब जो लेफ्ट साइड है वहाँ से जो ए की पोजीशन है वो बीसवीं है। बीसवीं यहाँ पर पोजीशन आपकी गिवन है, जबकि आपको राइट साइड से पोजीशन पूछी गई है ए की। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, जो आपके टोटल नंबर ऑफ छात्र कितने हैं, पचास है, तो पचास में से इसकी जो लेफ्ट साइड वाली पोजीशन है उसे हम घटा देंगे। तो पचास माइनस इसमें कितना करेंगे, बीस हम करेंगे। तो यहाँ से राइट साइड से पोजीशन कौन सी आ जाएगी आपकी, इकतीसवीं पोजीशन आ जाएगी, क्योंकि इसके जो लेफ्ट साइड है उसमें आपके बीस बच्चे बैठे हैं, एक ही पोजीशन यहाँ पर हमने इंक्लूड नहीं की है। तो राइट साइड से पोजीशन कौन सी आ गई, आपकी तीसवीं पोजीशन आ गई, जो कि हमें ऑप्शन नंबर सी में गिवन है। तो सी हमारा इस क्वेश्चन का आंसर ये हो जाएगा। क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा वेन आरेख महिला, माता, डॉक्टर को प्रदर्शित करता है? तो ये आपको बताना है कि महिला, माता और डॉक्टर को प्रदर्शित करेगा। तो आप सभी जानते हैं जो महिलाएं होती है वो सभी जो महिलाएं होती है वो क्या होती है, माता नहीं होती है। मतलब महिलाओं के अंदर क्या आ जाएगी आपकी, माता आ जाएगी। तो माता यहाँ पर हमने बना दी, लेकिन जो प्रत्येक माता होती है वो आपकी एक महिला होती है। आगे कहा गया है प्रत्येक माता और महिला क्या डॉक्टर होगी, ये हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती। मतलब फिफ्टी परसेंट चांस है कि कोई महिला डॉक्टर हो सकती है और वो माता भी हो सकती है। तो ये बीच में कुछ इस प्रकार का आपका डायग्राम बनेगा और इस प्रकार का डायग्राम आपको ऑप्शन नंबर सी में गिवन है। तो सी हमारा इस क्वेश्चन का आंसर ये हो जाएगा, जिसमें आपका जो छोटा वाला सर्किल है वो माता को शो करता है और सभी जो माताएं होती है वो एक महिला होती है, क्योंकि पुरुष कभी भी माता नहीं बनते। और जो डॉक्टर का केस है उसमें आपके जो महिला है वो डॉक्टर हो सकता है और ये मतलब ये कुछ माताएं भी ऐसी है जो डॉक्टर हो सकती है। तो ये डायग्राम हमारा करेक्ट हो जाएगा।
क्वेश्चन है आपका, रिक्त स्थान पर कौन सा पद आएगा, ये आपको फाइंड आउट करना है। इसके लिए आपको यहाँ पर एक नंबर सीरीज गिवन है, छः अठारह चौवन एक सौ बासठ और उसके आगे खाली स्थान है। ये संख्या आपको यहाँ पर फाइंड आउट करनी है, जिसके लिए ए बी सी डी चार ऑप्शन भी आपके पास में गिवन है। तो सबसे पहले हमें संख्याएं लिखते हैं, छः अठारह चौवन एक सौ बासठ और उसके आगे खाली स्थान है। तो सबसे पहले आपको छः से अठारह पर जाना है, तो अठारह के अंदर हमें छः का भाग देंगे तो तीन बार जाएगा। तो कहने का मतलब है अगर छः को तीन से गुणा कर दें तो छः तिया अठारह पर हम पहुंच जाएंगे। आगे आपको अठारह से चौवन पर जाना है, तो चौवन में अठारह का भाग देंगे तो अठारह तिया चौवन,
तीन बार जाएगा तो अट्ठारह को अगर हमें तीन से गुणा करेंगे तो चौवन पर पहुंच जाएंगे। सिमिलरली चौवन से आपको एक सौ बासठ पर जाना है तो तीन से गुणा करेंगे तो चार तिया बारह, दो आ जाएगा, हासिल एक हो जाएगी, पाँच ती पंद्रह और एक सोलह, आपकी संख्या एक सौ बासठ आ जाएगी। आगे हम कौन सी संख्या से गुणा करें कि आपको खाली स्थान वाली संख्या मिल जाए। तो सबसे पहले हमने तीन से गुणा किया, आगे वापस तीन से गुणा किया, आगे वापस तीन से गुणा किया, तो आगे भी हम तीन से ही गुणा करेंगे। तो एक सौ बासठ को अगर हमें तीन से गुणा करेंगे तो तीन दूनी छः, तीन छिंग अठारह का आठ, हासिल एक, तीन एकम तीन और एक चार, तो संख्या आपकी हो जाएगी चार सौ छियासी आपकी संख्या हो जाएगी। और ये आपको ऑप्शन नंबर ए में गिवन है, तो ऑप्शन नंबर ए हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा।
है आपका यदि परसों शुक्रवार था तो आगामी परसों के बाद तीसरा दिन क्या होगा, ये आपको फाइंड आउट करना है दिए गए चार ऑप्शन में से। तो इसे हम सोल्व करते हैं। तो कहा गया है परसों शुक्रवार था, तो ये आपका प्रेजेंट डे हो गया, ये आपका कल हो गया, ये आपका परसों हो गया। तो परसों कौन सा वार है आपका? शुक्रवार है। तो शुक्रवार से पहले कौन सा वार आता है? शुक्रवार से पहले आपका गुरुवार आता है, और गुरुवार से पहले क्या आता है? बुधवार आता है। तो आज कौन सा वार हो गया? तो प्रेजेंट डे में हमारा बुधवार हो गया। फिर आगे कहा गया है तो आगामी परसों, मतलब आने वाला जो परसों है के बाद तीसरा दिन क्या होगा, ये हमें यहाँ पर फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पर ये आपका परसों आ गया। परसों के बाद में वापस हमें परसों जाना है, मतलब इसके दो दिन और आगे जाना है। तो शुक्रवार के बाद क्या आता है आपका? शनिवार आता है, और शनिवार के बाद में आपका रविवार आता है। तो यहाँ पर रविवार के बाद में आपके जो वार हो जाएंगे वो क्या हो जाएंगे? परसों के बाद, परसों के बाद वाला जो वार है वो कौन सा हो जाएगा आपका? सोमवार हो जाएगा। फिर आगे कहा गया है कि तीन दिन बाद, मतलब सोमवार से तीन दिन और आगे जाना है तो सोमवार के बाद में आपका मंगलवार होता है, मंगलवार के बाद में आपका बुधवार होता है, बुधवार के बाद में आपका गुरुवार होता है और गुरुवार के बाद में कौन सा वार हो जाएगा यहाँ पर? आपका शुक्रवार हो जाएगा। मतलब आगामी जो परसों है उसके तीसरा जो दिन है वो क्या हो जाएगा? आपका यहाँ पर शुक्रवार हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा।